Hi guys, welcome to a brand new session of current affairs. आज की तारीख है 30 अगस्त 2021। हमारे दो चैनल्स हैं, पिनेकल और Frontier IAS, और अगर अभी तक आपने इन चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं, S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। इन दोनों को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और ये सेशन दोनों चैनल्स पर सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स Frontier IAS और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि बीजू पटनायक स्पोर्ट्स अवार्ड 2021 में player of the year award के लिए किसे चुना गया है, तो इसका सही जवाब था अमित रोहिदास। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई के कार्यकारी निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, तो इसका सही जवाब था अजय कुमार। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन देखो आज के सेशन का। भाविना पटेल ने टोक्यो पैरालंपिक में किस खेल में रजत पदक जीता है, तो इसका सही जवाब है option number C, table tennis. तो भाविना पटेल पैरालंपिक में रजत पदक हासिल करने वाली पहली भारतीय टेबल टेनिस खिलाड़ी बनकर इतिहास रच दिया। यह उन्हें तस्वीर में देखिए, उन्होंने सेमीफाइनल में चीन की मियाओ जांग को शिकस्त दी। गोल्ड के लिए भाविना का मुकाबला चीन की जोउ यिंग से हुआ, जिनसे वे मैच हार गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस भारतीय खिलाड़ी ने check international table tennis tournament जीता है, तो इसका सही जवाब है option number D, G Sathiyan. तो भारत के टेबल टेनिस खिलाड़ी जी साथियान ने यूक्रेन के येवेन शिरेपा को हराकर check international table tennis tournament जीता। यह उनका तीसरा I double T F challenge खिताब है। इससे पहले उन्होंने बेल्जियम ओपन 2016 और स्पेनिश ओपन 2017 जीता था। यह उन्हें तस्वीर में देखिए, सेमीफाइनल में उन्होंने स्वीडन के ट्रूल्स मोरगार्ड को हराया। पिछले हफ्ते साथियान ने मनिका बत्रा के साथ साझेदारी में बूडापेस्ट में डब्ल्यू डबल टी कंटेंडर में मिश्रित युगल खिताब जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, चंडीगढ़ प्रशासक और पंजाब के राज्यपाल का अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया है, तो इसका सही जवाब है option number D, Banwari Lal Purohit. तो तमिलनाडु के राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित पंजाब के राज्यपाल का अतिरिक्त प्रभार संभालेंगे। उन्हें चंडीगढ़ का प्रशासक भी नियुक्त किया गया है। राष्ट्रपति भवन की ओर से जारी एक प्रेस विज्ञप्ति के अनुसार राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने उन्हें पंजाब के राज्यपाल के पद पर नियमित नियुक्ति किए जाने तक उन्हें वहां का प्रभार सौंपा है। यह उन्हें तस्वीर में देखिए, उन्हें सितंबर 2017 में तमिलनाडु का राज्यपाल नियुक्त किया गया था।
असम के राज्यपाल भी रह चुके बनवारी लाल पुरोहित नागपुर लोकसभा सीट से तीन बार सांसद रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, भारतीय सेना ने सूबेदार नीरज चोपड़ा के सम्मान में किस शहर में एक स्टेडियम का नाम उनके नाम पर रखा है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, पुणे। तो भारतीय सेना ने टोक्यो ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाले सूबेदार नीरज चोपड़ा को उनके सम्मान में पुणे कैंट के आर्मी स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट में एक स्टेडियम का नामकरण कर सम्मानित किया है। Neeraj Chopra stadium army sports institute Pune cantt का अनावरण रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भारत के चैंपियन भाला फेंक खिलाड़ी की उपस्थिति में किया। यह तस्वीर में देखिए, राजनाथ सिंह ने नीरज चोपड़ा को एथलेटिक्स में ओलंपिक पदक जीतने वाले देश के पहले खिलाड़ी बनने के लिए भी सम्मानित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक पीएसबी के सुधार एजेंडा ईज का कौन सा संस्करण लॉन्च किया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, चौथा। तो सबसे पहले ईज की फुल फॉर्म है enhanced access and service excellence. तो केंद्रीय वित्त और कॉर्पोरेट मामलों की मंत्री निर्मला सीतारमन ने 2021-22 के लिए सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक सुधार एजेंडा ईज के चौथे संस्करण का अनावरण किया। यहाँ तस्वीर में देखिए, ईज 4.0 का प्रमुख विषय प्रौद्योगिकी सक्षम यानी टेक्नोलॉजी एनेबल्ड, सरलीकृत यानी सिंप्लीफाइड और सहयोगी बैंकिंग यानी कोलैबोरेटिव बैंकिंग है। ईज 4.0 का उद्देश्य ग्राहक केंद्रित डिजिटल परिवर्तन के एजेंडे को आगे बढ़ाना और सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के काम करने के तरीके में डिजिटल और डेटा को गहराई से एम्बेड करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, 3 सितंबर 2021 को कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय जलवायु शिखर सम्मेलन 2020-21 की मेजबानी करेगा? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, भारत। तो भारत 3 सितंबर 2021 को अंतर्राष्ट्रीय जलवायु शिखर सम्मेलन 2020-21 की मेजबानी करेगा। 3 सितंबर 2021 को होने वाला अंतर्राष्ट्रीय जलवायु शिखर सम्मेलन 2021 भारत को अक्षय ऊर्जा, विशेष रूप से ग्रीन हाइड्रोजन के क्षेत्र में शीर्ष पर स्थापित करने का एक प्रयास है। अंतर्राष्ट्रीय जलवायु शिखर सम्मेलन आईसीएस 2021 जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्रीय फ्रेमवर्क कन्वेंशन यूएनएफ ट्रिपल सी के पार्टियों के 26वें सम्मेलन कॉप से पहले होगा, जो नवंबर 2021 में ग्लासगो में आयोजित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, स्टॉप टीबी पार्टनरशिप बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किसने कार्यभार संभाला है? तो इसका सही जवाब है option number B, Mansukh Mandaviya. तो केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री मनसुख मंडाविया ने स्टॉप टीबी पार्टनरशिप बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में कार्यभार संभाला। मंत्री तत्काल प्रभाव से 2024 तक इस जिम्मेदारी को संभालेंगे। उन्होंने स्टॉप टीबी बोर्ड के निवर्तमान अध्यक्ष, पूर्व केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन का भी आभार व्यक्त किया।
वर्ष 2000 में स्थापित स्टॉप टीबी पार्टनरशिप एक सार्वजनिक स्वास्थ्य समस्या के रूप में क्षय रोग को खत्म करने के लिए अनिवार्य है। स्टॉप टीबी पार्टनरशिप बोर्ड में 1500 भागीदारी संगठन हैं, जिनमें अंतर्राष्ट्रीय, गैर सरकारी और सरकारी संगठन और रोगी समूह शामिल है। इसका सचिवालय जिनेवा, स्विट्जरलैंड में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस भारतीय ग्रैंड मास्टर ने बार्सिलोना ओपन शतरंज टूर्नामेंट का खिताब जीता है? तो इसका सही जवाब है option number C, SP Sethuraman. तो भारतीय ग्रैंड मास्टर एसपी सेतुरमन ने बार्सिलोना ओपन शतरंज टूर्नामेंट का खिताब हासिल किया है। वहीं हम वतन कार्तिकेयन मुरली तीसरे स्थान पर रहे। यहाँ तस्वीर में देखिए, सेतुरमन ने बेहतर टाई ब्रेक स्कोर के आधार पर विजेता बनने के लिए 9 राउंड से 7.5 अंक एकत्र किए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने श्रीलंकाई तमिल शरणार्थियों के हित के लिए डैश करोड़ रुपए के कल्याण पैकेज की घोषणा की है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, 317.40 करोड़। तो तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने घोषणा की है कि राज्य में रहने वाले श्रीलंकाई शरणार्थियों की बेहतरी के लिए 317 करोड़ 40 लाख रुपए आवंटित किए जाएंगे। शरणार्थी शिविरों में रह रहे ऐसे शरणार्थियों को जो उज्ज्वला योजना से लाभ प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं, सरकार गैस सिलेंडर के लिए 400 रुपए देगी। सरकार ने 300 एस एच जीज में से प्रत्येक को एक लाख पच्चीस हजार रुपए और देने का प्रस्ताव किया है। 321 एस एच जी जो पहले से ही सूक्ष्म एवं लघु उद्यम शुरू करने की योजना के लाभार्थी हैं, सरकार प्रत्येक को पचहत्तर हजार रुपए देगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, भारत का पहला quantum computer simulator QSim tool kit किसने विकसित किया है? तो सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, इन सभी ने, यानी आईआईटी रुड़की, सी डैक और आईआईएससी बैंगलोर। तो इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय माइटी ने भारत का पहला quantum computer simulator QSim tool kit launch किया है। क्यूसिम भारत में स्वदेशी रूप से विकसित अपनी तरह का पहला टूल किट है। यह क्वांटम कंप्यूटर की मदद से प्रोग्रामिंग के व्यवहारिक पहलुओं को सीखने और समझने का एक महत्वपूर्ण उपकरण है। इस प्रकार यह भारत में क्वांटम कंप्यूटिंग अनुसंधान का एक नया युग लाएगा। इस टूल किट को आईआईटी रुड़की, सी डैक और आईआईएससी बैंगलोर के वैज्ञानिकों ने संयुक्त रूप से विकसित किया है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। तो टेबल टेनिस खिलाड़ी भाविना पटेल ने टोक्यो पैरालंपिक्स में सिल्वर मेडल हासिल किया। Check international table tennis tournament G Sathiyan ने जीता है। चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेटर और गवर्नर ऑफ पंजाब का एडिशनल चार्ज बनवारी लाल पुरोहित को दिया गया है। सूबेदार नीरज चोपड़ा के सम्मान में पुणे में एक स्टेडियम उनके नाम पर रखा गया है। पीएसबी रिफॉर्म्स एजेंडा ईस्ट का फोर्थ एडिशन लॉन्च किया गया। 3 सितंबर 2021 को इंटरनेशनल क्लाइमेट समिट 2020-21 की मेजबानी इंडिया करेगा।
स्टॉप टीबी पार्टनरशिप बोर्ड के चेयरपर्सन बने हैं Mansukh Mandaviya. Barcelona Open chess tournament title SP Sethuraman ने जीता है। एम के स्टालिन ने श्रीलंकन तमिल रिफ्यूजीज के लिए 317.40 करोड़ रुपए के वेलफेयर पैकेज की घोषणा की है। और इंडिया का पहला quantum computer simulator tool kit IIT Roorkee, C DAC और आईआईएससी बैंगलोर ने डेवलप किया है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, किस भारतीय खिलाड़ी ने check international table tennis tournament जीता है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने श्रीलंकाई तमिल शरणार्थियों के हित के लिए डैश करोड़ रुपए के कल्याण पैकेज की घोषणा की है। इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much.